हाई गाइस वागत आप लोग कर मेरे चाय पर मेरा जानेट है अगर आप लोट के आ रहे हो थाइंक यू आपके लाइस सब्सक्रिप्शिंस कमेंच के लिए आपके डोनेशन के लिए आपके फुलन सपोर्ट के लिए अगर आप पहली बारा आ रहे हो तो सब्सक्राइब यह जो मेसेज है यह थोड़ा सा सेंसिटिव जाने वाला है तो थोड़ा रिलाक्स हो करके बीप ब्रेट लेकर के सुनना है लिसे जब आपको किसी नी अपने लाइफ से दूर धकेला कट ओफ किया वो अपने आप में तो एक बड़ा धक्का था ही आपके लिए ठीक है बट कट ओफ करने के बाद आपको नौट वर्दी या किसी और को उपर चुनने के बाद वो बाड़ वाली फीलिंग फील करवानी के बाद भी उनका मन नहीं भरा था आपको पीछा करते रहे और वो बार बार करके शौफ करते रहे और आपको हर्ट करते रहे और आपको याद दिलाने की खोशिश करते रहे कि वो कैसे आपसे बहतर चौइस है अपसे लिए परचेश करते रहे और वो बार बार करके आपको नीचा दिखाने की होशिश करते रहे और वो बार इस तरीके से आपके अनस्ती स्पीकर यह उस परसन की इन्सीक्यूरिटी थी अगर वो आपको नीचा दिखा करके अपने आपको बहतर महसूस करा रही थी या करा रहा था तो वो इस तरीके से आपको जब हर्ट कर रही थी या हर्ट कर रहा था तो आपका जो पेन था वह और जादा लंबा खीच गया ठीक है ना जिसके वज़े से इस लाइक जखमों को कुरेदने वाली बात हो गए थी ठीक है ना तो जो एनजी यहां पर सुफस हो रही है पास से इट इस नॉट अबाद ब्रेक अप यह वो जटका नहीं है जब पहली बार आपको पता चला कि आपको परसे आपको चीट कर रहे थी या उ यहां से हठ रहे थे एकसेप्ट करके कि उसने तो whatever it is end of the day उसने आपको दुका दे ही दिया है तो आपको उहां पर ठहरने का कोई मतलब नहीं तो आपको अपने सेल्फ रिस्पेक्ट को लेकर कि जब वहां से हठ रहे थे फिर भी जब वो पीछा करते हुए वह आपको आप करके आपको यह जताना that आप उनसे कम हो उनकी पराबरी नहीं कर सकते हो या आपके एकस परसे नहीं चुना है that you are not good enough and all that rubbish वाली फिलिग एक दम बेकार वाली फिलिग यह वहाला पेम है कि ठीक है अगर तुमने धोका देही दिया है मुझे किसी और के अपर मेरे ओकर को अपर मेरे पीछे हाथ दोकर के पढ़ने का क्या मतलब होता है कि मैं जो अलड़ी समझ में आ गया है that I have been left तो left जाने दो बार बार करके इस चीज़ को लेकर के घीटागिरी का क्या मतलब होता है बट उनका ये जो हूवरिंग वाली बहेवियर थी कि आपका पीछा करना और आपको परिशान करना इसा आपको कही पार फील हुआ है कि आपके एक्स ने ऐसा भी आपके लाइफ में इंटरफेर करके आपको जतानी की कोशिश किया कि आज भी कही ना कहीं उनका आपके लाइफ के ऊपर कोई अधिकार है बोलनी का जगा है तुर्जरा है अगर उन्होंने आपके बेहन को आपके ऊपर चुनाएफ को आपके लेशंश्टीप में थैं और उन्होंने आपके बेहन से अपना रिष्टा जोल लिया तो तो को जीजजी होने के नाटे इस परसेन इस तो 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 तुम्हारे लिए बहुतHeं के काऱ हैं आठ पाइंद अरे लेफन div समय थे से तो इस परशन लेफ। उन्होंने आपको छॉड़ किसी और को चुना के बहन को चुना गए अपको यह बहन को ही चुना गए का एक बहन को अपने अपने ख्रीद्ग के लिए। आपको एक बहन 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 को बढ़े है। तो, for some of you guys, आपने अपने फ्रीडम के लिए आपको एक बहुत बड़ी लड़ाया, लड़ी है चीक है ना, so, yeah you have to put up a big fight ताके आप अपनी आपको उन से मुक्त कर सको तो, फिए उनका इस तरीके से, जाने के बाद भी दखल अंदाजी तरीक के लिए से जाने के बाद भी करना और इट वस हर्ट ठीक है this might be your ex-wife or ex-husband जो बार बार करे आपके नए लाइफ में दखल अंदाजी करने की कोशिश का रहते है या whatever it created a lot of hate आपके मन में उन सारे लोहों के लिए जिनों ने आपके एक्स पार्टनर के इस behavior को बढ़ावा दिया और उनकी तारीफे की ठीक है and they made you feel bad like victim आपको गलत आपके साथ हुआ है ठीक है पर जिसने गलत किया है उसकी वावाई हुई ठीक है और जिन लोगों ने उनके इस behavior को support किया इस cheating को glorify किया आपके मन में उन सारे लोगों के लिए नफरत भर गए ठीक है ना तो यह जो नफरत है toxic emotions है यह इस वक्त आपको surface होता हुआ feel होगा and you might feel like decluttering पूरी तरीके से cleanse करने का आपका मन हो जाएगा रह रहके बीच में बहुत गुछसा आएगा frustration आएगी ठीक है दो चीजे होती है एक अगर आप अपने आखों के सामने किसी भी इंसान को गलत करता हुआ देखती हो और आपको गुस्सा आता है and अगर आप वहाँ पर कुछ बोलना चाहते हो आप बोल करके निकल सकती हो और दूसरा situation होता है मन में किसी के लिए लंबे समय तक गुस्से को पालना यह दो अलग-अलग situations है अगर आप अपने मन में लंबे समय तक उस गुस्से को पाल के अपने रखा है ना तो यह आपको इंटरनली बहुत होट कर रहा है आप इस गुस्से को और अपने अंदर पकर के नहीं रखना चाहते हो बद यह दोन्त नो वह दो रहा है ठीक है ना बद यह ट्रिगर होगा इस वक्त यह पैन इस वक्त ट्रिगर होगा यह साड़ा गुस्सा फस्ट्रेशन बहार निकलेगी तो इसे एक बार भी निकालके फेल को ठीक है दूसरों के कर्मों के लिए अपने आपको कभी भी सजा नहीं देनी चाहिए पॉजिटिव रहने से आप फुलोगे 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 टॉक्सिटी पालने से आप अंदरी अंदर सफर करते रहे ठीक है ना आप अंदरी अंदर सफर करो या पॉजिटिव एनेची में फुलो फुलो जिन्होंने गलत किया है उन्हें वैसे भी अपने कर्मों का हिसा आपको इस टॉक्सिसिती से मुथ कर लो I feel जो चीज यहांपर ट्रिगर होने वाली न it is because somebody is going to reject something like कोई आपको कुछ बोलेगा कि मुझे तेरा यह पसंद नहीं आया या इसलिए तो मैं तुछ से बात नहीं करती मुझे तेरा यह नहीं चाहिए like कुछ तो कोई यहांपर आपको बुलेगा like आपकी सुको कुछ दोगे या कुछ करोगे and वो अपको appreciate नहीं करेंगे and ऐसी बातों बातों में वो आपको कहेंगे कि मुझे नहीं पसंद पर उनका यह बोलना ही आपके इस old pain को trigger कर जाएगा and you will feel bad ठीक है ना now जो इनसान आपको trigger करने वाला है वो इनसान आपके लिए बुरा नहीं है this might be a new friend or colleague or something ठीक है but like यह छोटी सी चीज हो सकती है जो आसानी से आप जाने दे सकते है it's not a big deal ठीक है ना कि वो कप्रा मेरे उपर सूथ नहीं किया एक छोटी सी बात हो सकती है but क्यूंकि आपने एक ग्रज को अपने मन में बहुत लंबे समय से पाल के रखा हुआ है and you are still hurting from inside यह आपके लिए एक बहुत बड़ी बात हो जाएगी अचानक से and it's gonna trigger you really bad ठीक है but एक दो दिन के बात रोना दोना करके, रिलीस करके फिर आप इस चीज से मुग्द भी हो पाऊँए तो इसके लिए रेडी रही हो यप इस पेन के बात strength वापस आ रहा है तो इतने लम्य समय से जो यह पेन आपको अंदर ही अंदर आपको hurt कर रहा था ठीक है आपके लिए health problems लेकर आ रहे थे finally इस चीज से आप मुप्थ हो जाओगे ठीक है It's like यह दर्द काइंड आपको control कर रहा था आपके बहुत से आप सही से नहीं ले पा रहे थे because of this आपको दर लग रहा थे कि दुबारा फेसे कोई मेरे साथ ऐसा ना पर रहे घब्राहट आ गई थी ठीक है इस पेन के होने के वजह से अगर वो इस पेन के रहे गई है वो कुछ भी कहें कुछ भी करें आप एकदम लापरवा हो सकते हैं मुझे फर्ट नहीं पड़ता आप उस पावफुल जोन में आप आओगे जहां पर उनका होना ना होना आपके लिए माइने नहीं रखेगा ठीक है न वो चाहे कुछ भी बोले कुछ भी करें इस बार आप उन्हें कट आफ कर पाओ के सेंग कि यू डॉंट माटर तुमी तुम्हारे बाते मेरे लिए वालिड ही नहीं है अप्लीकेवल ही नहीं है मैं हूँ अपने लाइफ के लिए ठीक है ना आपको आपको पुछ यू इन वरी लो वाइब्रेशन एकदम से अच्छे मोड से बुरे मूड में आ जाते हो पर वो चीज़ होना बंद हो जाएगा once you heal from this take care yep you're sailing away you're sailing away finally inside out transformation के लिए आप absolutely ready 768 बहुत important होगा आप लोग के लिए यह numbers आप लोग को बार बार करके दिख सकता है यह आपके birthday numbers हो सकता है ठीक है I think some cards from here as well blocked blocked forever आप कई बार लोग फोन पे ब्लॉग करते हैं एक दूसरे से और कई बार फिजिकली भी मुव होने के बाद वह इंदूसरे से बात नहीं करते हैं पर energetically they are still connected अगर आप उनका दिया हुआ आप पेन अपने अंदर कर रहे होना तो you are still carrying parts of them देखो हम लोगों के memories लेकर के आगे बढ़ते हैं अच्छे memories भी और बुरे memories भी ठीक है तो आप हो सकता है कि आपके वह अच्छे memories धुनली पर गई हो या वह fake था तो वह कपका गाइब हो गया पर जो negative memories भी भी रह गया है तो parts of them it's still there तो उनसे पुरी तरके से छुटकारा पाने के लिए तो आपको यह कर नहीं होगा you will have to release it एक प्यार भड़ा दिल प्यार से भड़ा रहे तो अच्छा है उसमें अगर कोई toxic emotion ठोड़ाते है तो प्यार कम हो जाता है और गुटश сам नाराज़घी सभड़ाते कि षब रिलीख कर लेना चुरू करदे लेना है कि व sécurité से पहर माइब का मैंता है तो आपको तो पैंचान ही हिने पाएने तो यह दूते है ke ing equis कि पहले जैसे उनका इक control था आपके ऊपर या वो कुछ भी करते थे उन्हें एक reaction मिलता था आप से फर्क पड़ता था आपको पर अब जब फर्क नहीं पड़ेगा they will realize that actually उनकी जो importance थी आपके लाइफ में वो खतम हो गई है time shows who is the boss you yeah it's like वो इतना हद तक कर पाए क्योंकि कही नख ही आपने जगा दे रखी थी and you do not have to judge yourself or hate yourself for that आप एक अच्छे इंसान हो obviously आप रिष्टा निभाने वालों में से हो तो आप तो जगा दो गई ही जो रिष्टा निभाना जानते हैं उन्हें रिष्टे में आने में भी time लगता है और रिष्टे से पीछे हटने में भी बहुत time लगता है इसमें कुछ भी unnatural नहीं है यह अच्छे इंसान होने की लक्षन है और अपने अच्छे होने की लक्षनों के लिए आपको शर्मिंदी की महसूस नहीं करनी चाहिए अब अगर कोई इसक्या फाइदा उठाता है और आप फैसला करते हो कि आपको वहां से हटना है तो यू आपको वहां से हटना है तो यू अच्छे संगत में रहना आपका धिकार है यू आपकार है तो यू आपको जच करने के जरुवरत में है कि यार मैंने उन्ही इतनी जगा दे जगा दे जगा है कोई बात नहीं कोई बात नहीं अब अच्छे लोगों के लिए जगा बना इस पारो लाइफ okay we've got A-S-H W-K-T we've got dark spirit animals में इस वक्तापो को birdies बहुत सारे दिखाए देह सकता है especially white color के birds we've got tulips speak your truth they try to steal your gift but their body is not strong enough to hold them they will lose their mind okay यहां पर किसी ने आपके spiritual gifts को चोड़ी करने की कोशिश किया आपको ब्लॉक करने की कोशिश किया या वो जताने की कोशिश कर रहे थे कि वो गिफ्ट है और आपने ही ठीक है क्या होता है ना this is this is funny to me honestly देखो जो actually महनत करते हैं वो धीरे धीरे ना सिफ अपने काम को पूरा कर रहे होते हैं बलके अपने काम को आगे चलके भी सहेच के रखने के लिए अपने आपको भी सक्षम बना रहे होते हैं we grow through the process जो हम काम कर रहे हैं हम अपने skill works को भी तो बहतर कर रहे होते हम सिफ काम नहीं कर रहे होते हैं हम भी उसमें develop पोरे होते हैं बहतर बनते चले जाते हैं अपने काम के रहे हैं तो उसमें हमारे अंदर भी बहुत सारे changes improvements आते हैं और काम के साथ साथ हमारा internal शमताय भी बढ़ती चली जाती है तो by the time you get that success आपको पता है कि आपको अपने चीज़ों को कैसे सम्हालना है उसको आगे कैसे लेकर जाना है और अफरीथिंग जो लोग जैलिस होते हैं जिन्होंने इस चीज़ पर काम नहीं किया है और उन्हें आइडिया भी नहीं है what it's like to be you ठीक है वो आपसे आपके चीज़ों को चुरा सकते हैं पर वो उसे सम्हाल के ज्यादा लंबे समय तक उसको नहीं रख सकते हैं क्योंकि उन्हें नहीं पता कि उसे सम्हालना कैसे है वो चोड़ी करके जता सकते हैं कि ओ ये मेरा है वो क्रेड उन्हें नहीं पता होगा कि उसे आगे कैसे बढ़ाना है राइट सो यहां पर कोई बहुत बुरी तरीके से पकरे जाने वाले हैं because उन्हें समझ में आएगा कि कौन रियल है और कौन फेक क्योंकि यहां पर शम्ताव का क्लाश लगने वाला है इस राइक एक पॉइंट के ब दो नो हाँ टेक कैर अफ तो या तो उस चीज को वो मिस्यूज कर बढ़ात कर देंगी जो भी उन्होंने आपसे चुराया है ठीक है वो शो आफ कर सकते है कुछ वक्त के लिए पर लंबे समय के लिए उसको पकर के भी नहीं रख पाएंगे वो सम आप तेम उन्होंने जो आ पर भुड़ा ठग उनके लाइफ में आएगा और वो सारी चीज लेकर के चली जाएगे वो शोप में और शोप मूद दो यह आप लोग की ईनिशियोज हो सकते है आपके उनके इनिशियोज हो सकता है We've got 212 angel number, Plumeria flower, Shubha, we've got the letter B, Y, and we've got R, you shall recognize what is keeping you stuck, 2-1-1-2 and I said that, you can see what is what kept you in the future, now this can be very deep subconscious but thanks to the timeline, literally you are going to be triggered and it's going to be a good stuff for you, okay, finally you will be able to help yourself, now honestly speaking you guys should take reading, you should take healing sessions, so that you don't have to wait for a long time, I know, and then tell me about it, when you are going to be a good thing, when you are ready, it will happen when you are ready, most of you guys what you have seen in energy, you wait for कि चीजे खुद बखुद हो कि कोई और आपका हो कर दे या मिराकुलिस्टी कुछ हो यू रिली नीड तो अंडरस्टाइंड कि लाइफ एजी नहीं है और हमें उसके पीछे एफट्स डालने वड़ने तो अगर आप रेगुलरी हीलिंग एपना स्पिरिचुल वर्क वगरा सब आप करते रहते हो तो आपको इंतजार करने की ज़रुवत नहीं है जो चीज पांच मैने में होने वाला होगा उसे आप पांच दिन में भी कंप्लीट कर सकते हो तो यह डिपेंड करता है कि आप अपने आपको कितना सीरिस्टी लेते हो और आप अपने आपको अपने लाइफ को कितना सिंसिरली टेक केर करना चाहते हो ठीक है आप लोग अपना ध्यान रखो मैं मिलते हूँ आप लोगों से अपने अगली रीडिंग पर टेक केर बाए